आपके बाल बहुत ही ज़्यादा झड़ रहे हैं, बहुत ज़्यादा आपके बालों में हेयर फॉल हो रहा है, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है बाल जड़ों से निकलने शुरू हो जाते हैं। तो मैं आपको एक विजिटल का हेयर फॉल पाउडर के बारे में बता रही हूँ। ये बहुत अच्छा पाउडर है और इसे लगाकर ना आप अपने बालों को ना एक से दो बार में ही, दो बार में तो आपको हंड्रेड परसेंट इसका रिजल्ट मिल जाएगा। दो बार में ही आप इसे लगाकर अपने बालों को बिल्कुल झड़ने से रोक सकते हैं। और इसमें ना बहुत सारी नेचुरल हर्बों का इस्तेमाल किया गया है। इसमें शिकाकाई, भृंगराज, कोकोनट, मेथी, बहुत सारी इतनी सारी हर्ब हैं जो बालों को कलर देने का भी काम करती हैं। इसे इस्तेमाल करने से एक तो आपके बालों का हेयर फॉल बिल्कुल रुक जाएगा और दूसरा इसे इस्तेमाल करने से आपके जो बालों में वाइट जैसे जड़ें दिखाई देती हैं वाइट बालों की, वो भी दिखनी बंद हो जाएंगी, क्योंकि ये बहुत ही नेचुरल और बहुत ही अच्छा है। तो इसे बनाना कैसे वो मैं आपको बता देती हूँ। ये मैं आपको इसका लिंक भी दे दूँगी, अब आप अगर आप इसे मंगाना चाहते हैं। वैसे तो इसमें सारी नेचुरल हर्बें हैं, इसमें कोई कोई भी साइड इफ़ेक्ट वाली चीज़ नहीं है। बहुत अच्छा रिजल्ट है क्योंकि मैं खुद यूज़ करती हूँ, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है अगर आपके पास घर की चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, लेकिन बहुत बार ऐसा होता है कि आपको इन चीज़ों के बारे में नहीं पता होता। तो मुझे लगता है कि इन चीज़ों के बारे में भी पता होना चाहिए। बहुत लोग झंझट करते हैं, घर में पीसना झंझट लगता है बनाना, तो आप इस तरीके से ये चीज़ें बिल्कुल नेचुरल हैं, इस तरीके से आप इन्हें भी इस्तेमाल कर सकते हैं मार्केट से मंगा कर। और इसको अपने बालों के अकॉर्डिंग आप ले लीजिएगा। ये देखिए, अब मैं आपको दिखा देती हूँ हेयर फॉल वाला सॉल्यूशन है ये बहुत अच्छा, लेकिन इसका कलर आप देखेंगे इसका कलर वाइट नहीं है, क्योंकि जैसे इसमें मेथी का इस्तेमाल हुआ है, इसमें भृंगराज डाला गया है, इसमें आंवला डाला गया है, तो इसका कलर देखिए आप कितना अच्छा है। और ये बहुत ही अच्छा रूट टचअप की तरह भी बहुत अच्छे तरीके से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और इसका एक फ़ायदा मैं आपको और बता देती हूँ, आप चाहे तो इसे प्लेन पानी में घोल के भी लगा सकते हैं, और अगर आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट चाहिए इसका आपको लगता है तो आप इसमें दूध मिलाकर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दूध मिलाकर अगर आप इसे बालों में लगा लेंगे तो आपका हेयर फॉल बिल्कुल रुक जाएगा, बिल्कुल भी हेयर फॉल नहीं होगा, क्योंकि इसके साथ दूध मिक्स करने से इसका कलर भी आपके बालों में आएगा और जो आपकी जड़ें, जो बहुत ही कितनी बार ऐसा होता है कि पोल्यूशन की वजह से, गंदगी की वजह से बाल हेयर फॉल हो जाता है, तो अगर इसमें दूध मिलाकर आप लगा लेंगे तो उससे आपका हेयर फॉल बिल्कुल रुक जाएगा और बहुत अच्छे तरीके से ये जड़ों से जो आपकी स्कैल्प में डर्ट जमा हो जाती है उसे पूरा क्लीन कर देगा। तो आप इसमें दूध भी मिक्स कर सकते हैं, क्योंकि दूध मैंने जैसे आपको बताया ये दूध के साथ भी इसका रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा रहेगा। तो इसमें हम थोड़ा सा दूध डाल देंगे। आप चाहे तो पूरा इसे दूध में मिक्स करके घोल सकते हैं, तो मैंने इसमें एक ही चम्मच डाला है। आप चाहे तो पूरा जितना भी मतलब आपको पेस्ट बनाना है आप इसे तुरंत घोल कर दस से पंद्रह मिनट बाद दूध में घोल कर भी लगा सकते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे प्लेन पानी, अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इस तरीके से इसका बहुत अच्छा सा आप पेस्ट बना लेंगे। इसको पेस्ट को बनाने के बाद आपको ब्रश की सहायता से इसे जड़ों में अप्लाई करना है। बहुत अच्छा रिजल्ट है, क्योंकि ये इतना अच्छा हर्बल और नेचुरल हेयर फॉल सॉल्यूशन है जिसे लगाकर आप एक ही बार में हंड्रेड परसेंट रिजल्ट पा सकते हैं। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा और कैसा लगा वो मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा।